हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं DEEPAK ABHIYANTA स्वागत करता हूं आप सभी को अपने YouTube channel ABHIYANTA CLASSES पर। तो दोस्त, माननीय उच्च न्यायालय पटना के द्वारा 19 अप्रैल 2022 के जजमेंट के अनुसार 40% रिजर्वेशन दिया गया बिहार के प्राइवेट कैंडिडेट जो कि एसबीटी से पास आउट है, उनके लिए 25 जुलाई 2022 से बीटीएससी ने काउंसलिंग प्रारंभ करने की घोषणा की है। तो दोस्तों, बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने जूनियर इंजीनियर का काउंसलिंग 25 जुलाई 2022 से स्टार्ट कर देगी। तो सबसे बड़ी बात इसमें निकल कर आ रही है कि जो काउंसलिंग लिस्ट है वो कब जारी होगा। और यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है कि क्या सबका काउंसलिंग होगा, मतलब कुछ कैंडिडेट पूछ रहे थे कि सबका फिर से काउंसलिंग होगा या फिर उन्हीं कैंडिडेट का होगा जिनका कि 40% में आरक्षण मिला है। और तीसरा सवाल ये है कि कितने कैंडिडेट का काउंसलिंग होगा, मतलब इस काउंसलिंग में कितने कैंडिडेट शामिल हो सकते हैं, कितने कैंडिडेट का काउंसलिंग लिस्ट आ सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन सबसे बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि बीटीएससी के द्वारा 3 अप्रैल 2022 को फाइनल मेरिट लिस्ट जारी किया गया था। उसमें लगभग 6400 जूनियर इंजीनियर का नाम था, जिसमें कि काफ़ी सारे कैंडिडेट यहां पर डर गए 19 अप्रैल 2022 को जजमेंट आने के बाद कि कहीं प्राइवेट कैंडिडेट ऐड हो जाएंगे तो हम लोग भी यहाँ से छटनी ना हो जाए, ठीक है। और बात भी नामुन नामुमन है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि कितने कैंडिडेट काउंसलिंग में भाग लेंगे। तो कुछ कैंडिडेट बहुत बरगला रहे हैं, मैं देख रहा हूँ लगातार मैसेज वगैरह मैं देख रहा हूँ, कमेंट वगैरह भी यूट्यूब का देख रहा हूँ। कुछ कैंडिडेट यह कह रहे हैं कि दो तीन सौ से ज़्यादा कैंडिडेट जो है काउंसलिंग में भाग नहीं लेंगे। तो मैं इस वीडियो में आपके बता दूंगा कि कितना कैंडिडेट काउंसलिंग में भाग लेंगे और कटअप बढ़ सकता है या नहीं बढ़ सकता, सारे चर्चा को इस वीडियो में फाइनल करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले और सही सटीक मिल सके। चलिए दोस्त, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता है। देखिए, सबसे पहली बात है कि 25 जुलाई 2022 से बिहार तकनीकी सेवा आयोग जूनियर इंजीनियर का काउंसलिंग करने जा रहा है। तो काउंसलिंग लिस्ट कब आएगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि 25 जुलाई अभी फाइनल नहीं है, टेंटेटिव बताया गया है। हालांकि 25 जुलाई 2022 से अगर काउंसलिंग स्टार्ट होती है तो आपको काउंसलिंग लिस्ट 25 जुलाई से पहले देखने को मिल जाएगा। यानी आज 20 जुलाई है तो 2 से 3 दिन, यानी 1 से 2 से 3 दिन के अंदर आपको काउंसलिंग लिस्ट देखने को मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। जो कि यहाँ पर नाम रहेगा, सबसे बड़ी बात है कि क्या सबका काउंसलिंग होगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि सबका यहां पर काउंसलिंग नहीं होगा। जिनका काउंसलिंग हो चुका है पूर्व में उनका काउंसलिंग यहां पर नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ 40% जिनका आरक्षण मिला है, यानी बिहार के प्राइवेट कैंडिडेट जो कि SBTE Bihar से पास आउट है, सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट का काउंसलिंग होगा जो कट ऑफ के अंदर आएंगे, ठीक है। कुछ कैंडिडेट, नए कैंडिडेट जो 2020, 2021 और 2022 में पास आउट हुए हैं, वो लोग बोल रहे थे कि क्या नए कैंडिडेट का भी काउंसलिंग होगा? तो नहीं जी नो दोस्त, यहाँ पर बिल्कुल नए कैंडिडेट का काउंसलिंग नहीं होगा। जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है और जो कट ऑफ के अंदर आ रहे हैं, सिर्फ वही लोग का काउंसलिंग यहाँ पर होगा। तो बिल्कुल दो बात आप साफ अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। तीसरा क्वेश्चन ये है, बड़ी सबसे बड़ी क्वेश्चन है कि कितनी कैंडिडेट का काउंसलिंग हो सकता है। तो देखिए, मैं आप सबको बता देता हूं कि काफ़ी सारे कैंडिडेट यहां पर अलग बलग लिखते हैं, ठीक है, और बोल रहे हैं कि मात्र 200 से 300 कैंडिडेट का काउंसलिंग होगा। तो जी दोस्त, ये बिल्कुल गलत है। मैं आपको बता देता हूँ, गारंटी के साथ आप काउंसलिंग लिस्ट आएंगे तो आप देख लेंगे, ठीक है। कम से कम मिनिमम आपको 1000 कैंडिडेट देखने को मिलेंगे काउंसलिंग लिस्ट में। मिनिमम मैं बात कर रहा हूँ, मिनिमम बिहार के प्राइवेट कैंडिडेट जो कि SBTE से पास आउट है, मिनिमम आपको 1000 कैंडिडेट देखने को मिलेंगे जिनका कि काउंसलिंग होगा, ठीक है। और मैक्सिमम जो है आपको ज़्यादा हो सकता है, 1200, 1500, 2000 तक भी जा सकता है, ऊपर भी जा सकता है, गारंटी नहीं है कहाँ जाएगा कहाँ तक नहीं जाएगा। लेकिन मिनिमम आपको 1000 कैंडिडेट में दावा के साथ कह सकता हूँ 1000 कैंडिडेट काउंसलिंग में भाग लेंगे। तो बात यहाँ पर यह आती है कि जब 3 अप्रैल 2022 को फाइनल मेरिट लिस्ट जारी किया गया था 6400 कैंडिडेट का, तो उसमें तो 1000 कैंडिडेट यहाँ पर छटेंगे। अगर आयोग फर्जी कैंडिडेट को नहीं हटाती है, जैसा कि मैंने पूर्व में ही बता दिया है कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग की गलत सॉफ्टवेयर या टेक्निकल इशू के कारण या जो भी बोले जानबूझकर या जो भी बोले, फर्जी कैंडिडेट 1000 प्लस आ गए हैं इस रिजल्ट में। अगर फर्जी कैंडिडेट नहीं हटते हैं तो यहाँ पर आपको जो है कि जिनका मेरिट लिस्ट में पहले नाम आया था 3 अप्रैल को, उन कैंडिडेट को हटना पड़ेगा, क्योंकि जब 1000 मिनिमम का काउंसलिंग होगा तो इसमें से लगभग 600 से 700 कैंडिडेट का मेरिट में फाइनल बनेगा। तो वहाँ से 600 से 700 कैंडिडेट को बाहर जाने पड़ेगा और सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट कैंडिडेट को ही बाहर जाने का रास्ता दिख रहा है, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर फर्जी कैंडिडेट नहीं हटते हैं तो गवर्नमेंट का कैंडिडेट काफ़ी संख्या में बाहर हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि अगर गवर्नमेंट जो SBTE sorry Bihar technical service commission यानी B T S B T S C आपको फर्जी कैंडिडेट को हटा देता है तो यहाँ पर जो है चांस कम हो जाते हैं हटने का, लेकिन तभी कुछ गवर्नमेंट कैंडिडेट यहाँ पर हटेंगे। और सबसे बड़ी बात है, जब गवर्नमेंट कैंडिडेट हटेंगे तो कैटेगरीज में कटअप बढ़ने वाली, यानी 40 परसेंट का हर कैटेगरीज में कटअप बढ़ेगी, 60 का कटअप बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। दूसरा बात ये आता है कि अगर B T S B T S C अगर क्या करता है कि पहले 60 फिर 40 एडवर्टाइजमेंट के अनुसार उस मेरिट को सजाता है, मतलब पहले मेरिट उसके बाद डिपार्टमेंट देता है, तो उसके अनुसार 60 में कटअप बढ़ेंगे और 40 में जो कटअप स्थगित रहने की चांस है या फिर कम होने की चांस है। ठीक है, यहाँ पर दो बातें निकल कर आ रही है। छात्रों का मांग ये है, अचयनित छात्रों का, कि पहले 40 और मांग भी जायज़ है, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट के अनुसार पहले आपको भरना पड़ेगा 60 परसेंट, उसके बाद 40 परसेंट, देन मेरिट। ठीक है, यहाँ पर फर्जी कैंडिडेट सबसे बड़ी मात्रा में है, मैं ये दावे के साथ।